अस्सलाम वालेकुम and welcome back. I hope आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। और अब हम लेक्चर टेन में आ गए हैं अपने, और लेक्चर टेन में हम आज फिग्मा में फाइनली डिज़ाइन शुरू करना शुरू करने वाले हैं। तो आज का जो लेक्चर का टॉपिक है वो हम सबसे पहले तो समझते हैं कि जो हमने लास्ट एक्सरसाइज की थी क्रे, क्रेजी एट, जिसमें हमने कुछ आइडिएशन किया था, कुछ आइडियाज़ हमने निकाले थे, उसके बाद हम नेक्स्ट स्टेप क्या लेने वाले हैं और उससे हम एक डिजिटल Wireframe बनाने वाले हैं। और हम समझने वाले हैं कि जब भी हम फिडेलिटी की बात करते हैं यूआई डिज़ाइन में तो उसका क्या मतलब होता है। तो चलिए मैं नेक्स्ट स्लाइड पे आपको ले चलता हूँ। तो सिंपली अगर एक वर्ड में बोला जाए तो फिडेलिटी का मतलब होता है लेवल ऑफ डिटेल। बस इतना इतना सा है ये कॉन्सेप्ट। तो जब भी आप सुने low fidelity, mid fidelity, high fidelity, इसमें काफ़ी बड़े बड़े वर्ड रहेंगे, तो इसमें थोड़ा भी इंटिमिडेट होने की या you know confuse होने की ज़रूरत नहीं है। जब भी आप सुने फिडेलिटी यूआई के फील्ड में या UI UX से रिलेटेड कभी भी ये टर्म आए, उसका मतलब होता है सिंपल सा लेवल ऑफ डिटेल। अब लेवल ऑफ डिटेल तो मैंने बोल दिया, बट अब ये लेवल ऑफ डिटेल किस बारे में बात हो रही है, तो चलिए वो भी हम देख लेते हैं। तो जब भी हम कुछ डिज़ाइन बनाते हैं तो एक डिज़ाइन हम इनिशियल जब हम शुरू करते हैं, जैसे आपने देखा हमने क्रेजी एट में जो डिज़ाइन बनाई वो कंप्लीट डिज़ाइन नहीं है, उसमें हमने मोस्टली सिर्फ और सिर्फ चीज़ों के लिए ब्लॉक्स यूज़ किए या सर्कल यूज़ किए, मतलब बेसिक जो शेप है हमने वो यूज़ किए और हमने उसका सिर्फ और सिर्फ प्लेसमेंट बताया। तो वो देखा जाए तो जो फाइनल हमारा प्रोडक्ट होने वाला है उससे बिल्कुल भी मैच नहीं होता है, काफ़ी दूर है वो अभी। तो उसको हम बिल्कुल भी लो फिडेलिटी बोल सकते हैं, या हम उसको इसलिए हम उसे Wireframe बोलते हैं क्योंकि उसमें कोई डिटेल ही नहीं है। तो ये तो हो गया सबसे पहली चीज़ कि Wireframe आता है। फिर आता है एक लो फिडेलिटी। लो फिडेलिटी का मतलब होता है कि इसमें Wireframe से तो ज़्यादा डिटेल है, बट फाइनल प्रोडक्ट के कंपैरिजन में ये बहुत ही you know low level detail इसमें है, इसलिए हम उसको लो फिडेलिटी बोलते हैं, या हम शॉर्ट में लो फाई भी बोलते हैं। तो जब भी आप कभी सुने कि lo fi wireframe, hi fi, mid fi, तो आप समझिए ये फिडेलिटी के बारे में ही बात हो रही है। लो फिडेलिटी को हमने शॉर्ट कर दिया है लो फाई, हाई फिडेलिटी को हमने शॉर्ट कर दिया है हाई फाई।
अब आती है बात लो फिडेलिटी के, आगे बढ़ते हैं। मिड फिडेलिटी, ये बहुत ही रेयरली आपको सुनने मिलेगा या फिर नहीं भी मिलेगा, और कई बार आप सीधे लो फिडेलिटी से हाई फिडेलिटी पे जाते हैं, बट जस्ट इन केस अगर आपको ये वर्ड सुनने मिले तो आप समझिएगा कि इसकी जो डिटेल है वो कहीं ना कहीं लो फिडेलिटी और हाई फिडेलिटी के बीच में रहती है। मतलब ये लो फिडेलिटी से तो ज़्यादा इसमें डिटेल रहेंगी, बट हाई फिडेलिटी से थोड़ी कम रहेंगी। फिर आता है हमारा हाई फिडेलिटी। हाई फिडेलिटी जो हमारा डिज़ाइन है वो एकदम वैसा ही रहता है जैसा कि हमारा फाइनल कंप्लीट जो प्रोडक्ट रहेगा वो होने वाला है, तो इसीलिए हम उसको हाई फिडेलिटी बोलते हैं। और वो कहीं ना कहीं बहुत कुछ या फिर ऑलमोस्ट आप बोल लीजिए हंड्रेड परसेंट मैच होता है फाइनल प्रोडक्ट से। तो मैं आपको अभी यहाँ पे एग्जाम्पल भी दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं Wireframe में यहाँ पे हमने सिर्फ और सिर्फ ब्लॉक्स देख रहे हैं। ये blocks kind of a place holder act कर रहे हैं और हर चीज़ के लिए यहाँ पे हमने डिफाइन नहीं किया है कि उस चीज़ का कलर क्या होने वाला है या अगर कोई पैराग्राफ है तो उसमें लिखा क्या रहने वाला है। हमने कुछ चीज़ें बता दी हैं कि चलिए दो अगर बटन है तो एक सी टी ए बटन होंगी। सी टी ए का मतलब है कॉल टू एक्शन, जो हमारा मेन एक्शन है, और एक और एक्शन बटन है। तो हमने ये थोड़ा सा डिफाइन कर दिया है, बट ये भी Wireframe में ही आता है। उसके बाद से हमारा एक लो फिडेलिटी है, तो आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ पे हमने कुछ ज़्यादा डिटेल्स ऐड कर दी हैं, जैसे कि ये हमारा लोगो होने वाला है। यहाँ हम एक लाइंस की जगह हमने लाइंस को रिप्लेस कर दिया है पैराग्राफ से, और थोड़ा सा और हमने पॉलिश कर दिया है बटन्स को ताकि वो बटन जैसी लगे। उसके बाद से देख सकते हैं आप हाई फिडेलिटी, यहाँ पे हमने पूरी चीज़ वैसी की है जैसा कि हमें फाइनल प्रोडक्ट में दिख सकेगा। तो यहाँ हमने लोगो चेंज कर दिया है, यहाँ जो इमेज आने वाली थी हमने वो भी डाल दी है, और यहाँ जो फाइनल कॉपी होने वाली है, जो लिखा क्या रहने वाला है, हमने वो भी डाल दिया है, और बटन के भी सारे नेमिंग हमने कर दिए हैं और बटन को हमने कलर दे दिया है। आप देख सकते हैं इसके पहले सिर्फ और सिर्फ बटन का एक बहुत ही रफ शेप था, बट अब यहाँ पे बटन को कलर भी मिल गया। तो ये सारी तो बात हो गई हमारी फिडेलिटी। फिडेलिटी आप समझ गए होंगे, फिडेलिटी कुछ नहीं है, बस लेवल ऑफ डिटेल का नाम है। तो इसके बाद से जो हमारा नेक्स्ट पार्ट है इस वीडियो का वो है कि हमें Wireframe बनाने हैं। तो हमने क्रेजी एट एक्सरसाइज करके कुछ आइडिएशन कर लिया और अब हमें Wireframe बनाने हैं। तो भाई Wireframe है क्या? सिंपल सा है, दो तरह के Wireframe होते हैं, पर उसके पहले हम देखते हैं Wireframe है क्या।
Wireframe सिंपली हम एक लाइन से एक तरह का डायग्राम बनाते हैं जो कि बताता है कि हमारे डिज़ाइन में किस किस जगह पे किस किस चीज़ की प्लेसमेंट होने वाली है। और इसके लिए हम कुछ बेसिक शेप्स यूज़ करते हैं या कुछ लाइंस हम यूज़ करते हैं। वो मैं आपको जैसे ही मैं चालू करूँगा डिज़ाइन करना, मैं उसमें बताऊँगा आपको। बट अभी के लिए इम्पोर्टेंट ये है जानना कि Wireframe बस बहुत ही बेसिक स्ट्रक्चर है एक डिज़ाइन का, जैसा हमने देखा अभी लास्ट स्लाइड में। और Wireframe आप चाहें तो दो तरीके से बना सकते हैं, एक होता है पेपर Wireframes, दूसरा होता है डिजिटल Wireframes. दोनों चीज़ एकदम सेम है, बस फ़र्क कहाँ है, Medium में। तो अगर हम पेपर Wireframe की बात करते हैं या पेन पेपर Wireframe की बात करते हैं तो आप सिंपली वही चीज़ पेन से पेपर पे बना रहे हैं। और अगर हम डिजिटल बात करते हैं तो पेन और पेपर की जगह आप कोई भी डिज़ाइन सॉफ्टवेयर यूज़ कर सकते हैं और उसमें डिजिटली बना सकते हैं। तो चीज़ वही वही की वही है, बस यहाँ पे हमारा Medium चेंज हो रहा है। पेपर पे बनाओ तो पेपर Wireframe हो गया, अगर किसी डिजिटल टूल में बना रहे हैं तो वो डिजिटल Wireframe कहलाएगा। तो ये बहुत ही सिंपल सा यू नो डिफरेंस है। और चलिए इसके बाद से अब हम फटाक से चलते हैं अपने फिग्मा में और हम देखते हैं हम एक कैसे फट जो भी हमने क्रेजी एट किया था उससे हम एक डिजिटल Wireframe तैयार करते हैं। तो चलिए, तो यहाँ हम आ चुके हैं अपने फिग्मा में। और जब भी आप फिग्मा में आएंगे तो आपको कुछ ऐसा ही दिखेगा। आपको इस साइड पे हो सकता है आप रिसेंट में आपको पहले दे या आप ड्राफ्ट्स में हो, तो आप कहीं पे भी हैं कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आप जहाँ भी हैं आप ड्राफ्ट्स में आ जाएं क्लिक करके। और यहाँ ऑलरेडी मेरे पास कुछ प्रोजेक्ट पहले के हैं, बट अगर आप नई फिग्मा आईडी है आपकी तो इस जगह पे आपको हो सकता है कुछ और दिखे या हो सकता है ये स्पेस आपको ब्लैंक मिले। तो सबसे पहली चीज़ हमें जो करनी है वो आप देख सकते हैं यहाँ एक न्यू डिज़ाइन फाइल का ऑप्शन आ रहा है। या तो चाहें तो आप यहाँ से बना सकते हैं या ड्राफ्ट में जो ये प्लस आइकन है आप इसको क्लिक करके भी बना सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे न्यू डिज़ाइन फाइल पे क्लिक करता हूँ। फिग्मा यहाँ पे आपको थोड़ी देर के लिए लोडिंग दिखाएगा और ये आपके पास एक ऐसा कुछ पेज आपको देगा। ये एकदम ब्लैंक है और यहाँ पे हमारा ऊपर नाम है इस डॉक्यूमेंट का। आप चाहें तो इसको डबल क्लिक या सिंगल क्लिक करके यहाँ पे ये नाम चेंज कर सकते हैं। तो चलिए मैं इसको दे देता हूँ Wireframe. ओके, तो ये मैंने Wireframe इसको यहाँ नाम दे दिया है।
अब हमें सबसे पहले मैं आपको कुछ चीज़ें बता दूं कि इस एक्सरसाइज के लिए मैं यहाँ पे सिर्फ आपको एक पेज का Wireframe बनाऊँ, बना के दिखाऊंगा, जो हमारा होम पेज रहने वाला है, जो हमने ऐप डिसाइड किया है बनाने का। अब जब आप अपना कुछ प्रोजेक्ट बना रहे हैं तो आपको ये सोचना है कि हर अलग कितनी स्क्रीन्स रहने वाली हैं और हर स्क्रीन का क्या लेआउट होने वाला है। आप चाहें तो हर स्क्रीन के लिए एक क्रेजी एट एक्सरसाइज कर सकते हैं या आइडिएशन प्रोसेस अपनी लगा सकते हैं, और उसके बाद से आप हर एक इंडिविजुअल स्क्रीन का एक Wireframe बना सकते हैं। तो जस्ट हम टाइम सेव करने वाले हैं यहाँ पे, और जस्ट बिकॉज कि हम एक एग्जांपल देना चाहते हैं, मैं यहाँ पे आपको एक सिर्फ होम स्क्रीन का Wireframe बना के दिखाऊंगा। बट आप जब भी अपना प्रोजेक्ट बना रहे हैं तो आप हर स्क्रीन के लिए एक Wireframe बना सकते हैं। तो चलिए इसके बाद से सबसे पहले हमें यहाँ चाहिए होगा, जो भी हमने एक्सरसाइज की थी, अगर वो आप यहाँ पे फ़ोटो ले आए तो बहुत इजी हो जाएगा आपको रेफ़र कर, रेफरेंस के लिए, एज अ रेफरेंस के लिए। तो सबसे पहले तो मैं यहाँ पे अपनी चाहूँगा, मैं यहाँ पे एक फ़ाइल ले आता हूँ अपनी। आ, हमने जो फाइल बनाई है मैं वो ले आता हूँ। तो ये आप देख सकते हैं, ये हमारी यहाँ पे फाइल आ गई है। अब आपको अगर जैसे अभी मैंने जूम आउट किया, आप चाहें तो आप कंट्रोल और प्लस दबा के जूम इन कर सकते हैं और जूम कंट्रोल और माइनस दबा के जूम आउट कर सकते हैं। और आपको अगर इसको मूव करना है कैनवस में कहीं भी, तो आपके पास दो तरीके हैं। या तो आप यहाँ से हैंड टूल सेलेक्ट कर लें और इसको मूव कर लें, या दूसरा तरीका ये है शॉर्टकट कि आप किसी भी टूल पे हों, आप चाहें तो टेम्पररीली स्पेस बार दबाएंगे तो आपका टूल चेंज होके हैंड टूल में कन्वर्ट हो जाएगा और आप स्पेस बार को होल्ड करके माउस से इसको मूव कर सकते हैं। आप अपने कैनवस में कहीं भी मूव हो सकते हैं, नेविगेट कर सकते हैं। तो ये हो गया हमारा बेसिक, हम नेविगेशन कैसे करेंगे और हम टूल्स कैसे सेलेक्ट करेंगे। तो चलिए मैं अभी यहाँ पे जूम आउट कर लेता हूँ। एक और तरीका है जूम आउट करने का जो कि ज़्यादा इजी है। आप जब भी जूम इन या जूम आउट करना चाह रहे हैं तो आप कंट्रोल दबा के रखें और जो माउस का आपका व्हील है, अगर आप उसको आगे की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो ये जूम इन हो जाएगा, पीछे करेंगे तो ये जूम आउट हो जाएगा। तो ये बेसिक जो कंट्रोल्स हैं वो मैंने आपको बता दिए।
अब चलिए यहाँ पे सबसे पहले तो मेरे को एक मोबाइल का का जो स्क्रीन साइज़ है वो करना है, तो उसके लिए हम सबसे पहले शुरुआत करेंगे। यहाँ पे हमारा एक फ्रेम, यहाँ पे जो टूल है ये फ्रेम आप देख सकते हैं जिसका शॉर्टकट F है। हम इस पर क्लिक करेंगे और जैसे ही क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं यहाँ पे राइट हैंड साइड में आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल रहे हैं। ये प्री डिफाइंड कुछ फॉर्मेट हैं, जो भी पॉपुलर मोबाइल्स हैं उनके फॉर्मेट हैं जो फिग्मा ने ऑलरेडी आपको दे रखे हैं ताकि आपका टाइम सेव हो सके। तो यहाँ चलिए मैं बनाता हूँ मान लीजिए आईफोन 11 के लिए। तो आप देख सकते हैं यहाँ एक हमारा फिग्मा ने बना दिया। इसका जो साइज़ है ये विड्थ हम सेम रहने देंगे, बट जस्ट बिकॉज हमें और स्पेस चाहिए रहेगी हम इसको नीचे और शिफ्ट कर लेंगे जैसे कि जैसे हम डिज़ाइन करना शुरू करेंगे। अब मैं इसे थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ। छोटा करने के लिए बहुत सिंपल है, इस पर क्लिक करें और साइड में जाके एरो आप देख सकते हैं। मैं सिंपली इसे ड्रैग करके छोटा कर दूंगा। ओके, अब हमें कुछ चीज़ें और देखनी हैं। पहली चीज़ तो ये कि हम क्या-क्या बिल्डिंग ब्लॉक्स यूज़ करने वाले हैं अपने डिज़ाइन के लिए। और मेरा बिल्डिंग ब्लॉक्स का मतलब है कि जो भी मान लीजिए हमारा यहाँ पे कुछ अगर लोगो होगा तो हम उसके लिए Wireframe में क्या चीज़ यूज़ करेंगे, या हमारा कोई पैराग्राफ है तो उसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे। तो सबसे बहुत ही सिंपल चीज़ है, जहाँ पे भी आपके पास आ, कोई फ़ोटो है या कोई चीज़ है ऐसी, तो उसके लिए आप चाहें तो यहाँ से एक एक रेक्टेंगल या स्क्वायर यूज़ कर सकते हैं, और चाहें तो उसके कॉर्नर टू कॉर्नर या आप अपने डायगोनली यहाँ से उसकी लाइन बना सकते हैं। तो इसका मतलब ये होता है कि ये एक प्लेस होल्डर है हमारा इमेज के लिए। तो ये इमेज के लिए प्लेस होल्डर होगा। और दूसरी चीज़ जो है, जो हमारा पैराग्राफ है या टाइटल है, हम उसके लिए प्लेस होल्डर कैसे बनाएंगे? हम सिंपली लाइंस यूज़ करने वाले हैं। तो आप ये देख सकते हैं, तो हमने सिंपली यहाँ पे लाइंस यूज़ की पैराग्राफ्स के लिए। नेक्स्ट आता है हमारा, और जैसे आप देख सकते हैं कि अगर रेक्टेंगल है तो आप उसको सर्कुलर में भी बना सकते हैं। अगर आप मान लीजिए किसी सर्कुलर इमेज की बात कर रहे हैं तो आप उसे सर्कुलर इमेज में भी या इसको सर्कुलर बना सकते हैं आप। बहुत सिंपल है, आपको सर्कल बना के ऐसे लाइन कर देनी है। उसके बाद से हमारा कुछ आता है बटन्स। बटन्स के लिए सिंपल आप एक और यहाँ से रेक्टेंगल ले लीजिए और उसको बटन का शेप दे दीजिए। इसमें आपकी जो लेंथ रहेगी ये ज़्यादा रहती है, जो आपकी विड्थ हाइट रहेगी वो कम रहेगी। और आप चाहें तो उसको एक लेबल दे सकते हैं। लेबल के लिए आप यहाँ पे टेक्स्ट टाइप टूल का करें और यहाँ पे बटन लिख दें या आप जो भी लेबल, लेबल का नाम है आप वो लिख दें। तो ये तीन चीज़ों से हम अपना चाहें तो पूरा Wireframe तैयार कर सकते हैं। तो जो भी टूल्स मैंने यूज़ किए वो ये आप, ये जो आप यहाँ देख सकते हैं रेक्टेंगल, लाइन, इलिप्स, पॉलीगॉन, यहाँ बहुत सारे टूल्स हैं, आप इनका यूज़ कर लें, कोई भी सेलेक्ट कर लें और आप इसको, अब आप देख सकते हैं जैसे ही मैंने पॉलीगॉन या सॉरी जैसे ही मैंने इलिप्स लेके फ्री फॉर्म यहाँ पे करना शुरू कर दिया तो यहाँ देख सकते हैं आप साइज़ कंसिस्टेंट नहीं है या प्रोपोर्शन सही नहीं है। मैं चाहूँ तो इसे ओवल भी बना सकता हूँ। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, जब भी आप कुछ शेप ड्रॉ करना शुरू करें तो आप शिफ्ट प्रेस कर दें। इससे होगा क्या कि जो आपका प्रोपोर्शन है वो आप लॉक कर देंगे, जब तक आप शिफ्ट होल्ड करें हैं वो प्रोपोर्शन लॉक रहेंगे। अगर मान लीजिए यहाँ पे आप शिफ्ट छोड़ते हैं तो देख सकते हैं यहाँ प्रोपोर्शन चेंज हो गया। अगर आप फिर प्रेस करेंगे तो ये वापस से हो जाएगा। तो ये हो गया हमारा शेप, हमने बना लिया। आप चाहें तो ये जो लाइंस हैं इसको मैं कंट्रोल सी करके कॉपी कर सकता हूँ, कंट्रोल वी करके प्लस कर सकता हूँ और इसे मूव कर सकता हूँ। अब आप देख रहे हैं ये मैंने मूव तो किया बट ये सर्कल के पीछे चला गया। तो उसको आगे, जब भी ऐसा आपके साथ हो तो उसको आगे लाने के लिए आप ब्रिंग टू फ्रंट कर दें। तो देख सकते हैं आप ये आ गया हमारा। और मैं इसको थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ। यहाँ पे आपको परफेक्ट होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि Wireframe जो है ये बहुत ही बेसिक ढांचा है, तो इसमें परफेक्शन की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप बस बताना चाह रहे हैं कि मेरा जो भी प्लेसमेंट है चीज़ों का वो यहाँ यहाँ रहने वाला है। तो आई होप ये चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। हमारा बेसिक जो बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं ये हमने क्लियर कर दिया है। और इसको मैं यहाँ एक स्ट्रोक दे दूंगा जिससे कि हमारी आउटलाइन बन जाए। हम जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे ये जो साइड का पैनल है हम इसमें ज़्यादा से ज़्यादा ऑप्शन आपको मैं बताता जाऊंगा, बट अभी के लिए इतना ही इम्पॉर्टेंट है। और आप चाहें, मैं बहुत ही ज़्यादा इंकरेज करूंगा कि जब भी आप Wireframe बना रहे हैं तो आप थोड़ा सा टाइम दें और यहाँ पे जो चीज़ें हैं उनके साथ थोड़ा सा खेल के देखें कि भाई अगर मैं ये चीज़ को चेंज कर रहा हूँ तो आखिर फ़र्क क्या पड़ रहा है। आप उससे बहुत जल्दी सीखेंगे और बहुत अच्छे से आपको खुद ही आइडिया आने लगेगा चीज़ों का। आप देख सकते हैं यहाँ फिल है, मैं इस पर क्लिक करूँगा, मैं कलर चेंज कर सकता हूँ।
तो सिंपल सी चीज़ें हैं, फिग्मा ने बहुत सिंपल कर दिया है चीज़ों को। तो चलिए अब हम बात करते हैं और आते हैं अपने Wireframes पे। तो आप देख सकते हैं हमने कुछ चीज़ें सेलेक्ट की थी, हर किसी आ, हर एक क्वाड्रेंट से हमने कुछ चीज़ें ली थी जो हमको अच्छी लगी थी। तो सबसे पहले मैं चाहूँगा कि एक टॉप में बार हो जहाँ पे हमारा कुछ मान लीजिए यहाँ पे हमारा नाम रहे, जो भी हमारा ऐप है, तो उसके लिए यहाँ एक टेक्स्ट होना चाहिए। तो टेक्स्ट के लिए मैं यहाँ पे लाइन यहाँ पेस्ट कर देता हूँ, इसको मैं थोड़ा छोटा कर देता हूँ। तो ये हमारा जो भी टाइटल है यहाँ ये हो जाएगा। उसके बाद से आप देख सकते हैं एक सर्कल है जो कि मैंने शायद प्रोफाइल पिक्चर के लिए रखा था, तो उसके लिए हम इसे ही कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पेस्ट कर देते हैं। मैं इसे थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ और ये हमारा यहाँ पे आ गया। उसके बाद से आप देख सकते हैं यहाँ मैंने तीन थ्री लाइंस हैं जो कि हमारा एक मेन्यू का काम करती हैं। तो चलिए मैं उसको भी बना देता हूँ, मैं उसको इसी से बना देता हूँ। सिंपल है, बहुत ही सिंपल है। हमें करना क्या है, कंट्रोल सी कंट्रोल वी। जब आप ये करेंगे तो फिग्मा उस चीज़ को कॉपी करके उसके ऊपर ही पेस्ट कर देता है। तो जब भी ऐसा हो तो आप कंफ्यूज ना हो कि भाई वो चीज़ जो हमने पेस्ट की वो गई कहाँ। Just simply you have to move. और इसको मैं छोटा कर देता हूँ और एक लाइन यहाँ पे लगा देता हूँ और मैं यहाँ पे इसे डुप्लीकेट करके नीचे दो लाइन और लाने वाला हूँ। वो आप चाहें तो control C control plus control V करके मूव कर सकते हैं। और आपको एक और शॉर्टकट बताता हूँ मैं। जब भी आपको ऐसा डुप्लीकेट करना है तो आप सबसे पहले तो जिस चीज़ को डुप्लीकेट करना है उसको हाईलाइट करें, क्लिक करें उस पर, आप देख सकते हैं वो ब्लू कलर में हो जाएगा। नेक्स्ट आपको करना क्या है, आपको ऑल्ट दबा के रखना है अगर आप विंडोज़ पे हैं तो। और देखते हैं आप यहाँ पे कि आपका जो कर्सर का है वो दो कर्सर में चेंज हो गया है। इसका मतलब ये है कि ये डुप्लीकेट होने के लिए तैयार है। बस आपको करना क्या है, आपको यहाँ पे अपना माउस लेफ्ट क्लिक करके इसको ड्रैग करना है। तो ये हो गया हमारा एक और ड्रैग। ऐसे ही हम थर्ड भी बना लेते हैं। तो ये हमारा हो गया। अब मैं क्या करूँगा, अब मैं इन तीनों को सेलेक्ट कर लूँगा और एक साथ मूव करूँगा।
तो ये भी हमने कर लिया। तो हमने बहुत ही सिंपली अपना जो टॉप बार था इसमें का वो हमने देख सकते हैं आप, मैंने यहाँ पे बना दिया। इसके बाद से हमें क्या बनाना है, मैं चाहता हूँ कि हमारा यहाँ कुछ लिखा रहे। क्या लिखा रहे वो अभी मैंने डिसाइड नहीं किया है। मोस्ट प्रोबेबली मैं ये चाहूँगा कि कुछ ऐसा लिखा रहे कि welcome back, continue, continue the chapters, अरे या ऐसा कुछ। उसके लिए मैं क्या करूँगा, आ, मुझे यहाँ दो लाइंस चाहिए रहेंगी, जस्ट बिकॉज कि यहाँ कुछ टेक्स्ट की बात कर रहे हैं हम। मैंने इसे कॉपी किया और मैंने इसे यहाँ पेस्ट कर दिया। चलिए हम इसे यहाँ मूव कर लेते हैं और इसे थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ। आप चाहें तो यहाँ से आप इसको थोड़ा सा और चौड़ा कर लें। उसके लिए आपको करना ये रहेगा कि जहाँ वन लिखा है ये स्ट्रोक का है, स्ट्रोक हाइट का है, तो आप इसे बढ़ा लें, या मैनुअली यहाँ पे मान लीजिए आपको कुछ करना है तो आप यहाँ मैनुअली इंटर कर सकते हैं। तो ये हमारा हो गया। मैं हर चीज़ को एक बार सेंटर कर लेता हूँ, परफेक्ट। तो ये हमने यहाँ पे ये जो टेक्स्ट है वो भी रख दिया। इसके बाद से क्या चीज़ आती है, इसके बाद से मैं चाहता हूँ कि कुछ इस तरह की एक बॉक्स रहे जिसमें वीडियो भी रहे और हमारा यहाँ कुछ डिस्क्रिप्शन रहे। तो चलिए हम उसको तैयार करते हैं। वो हम कैसे करने वाले हैं, सिंपली हम इन्हीं जो भी बिल्डिंग ब्लॉक्स को हैं रीयूज़ करने वाले हैं और हम देखने वाले हैं कि वो कैसे होने वाला है। सबसे पहले तो मुझे एक थंबनेल जैसा कुछ चाहिए, तो मैंने इसे कॉपी पेस्ट कर लिया और मैं इसे थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ। तो ये मान लीजिए अगर हमने कर दिया कि यहाँ पे हमारा जो वीडियो का थंबनेल है वो रहेगा। उसके बाद से मैं यहाँ एक रेक्टेंगल और बनाता हूँ। तो मैंने अभी के लिए रेक्टेंगल उसके ऊपर ही बना दिया। अब मैं क्या करूँगा, मैं इसे सेंड टू बैक कर दूंगा ताकि ये पीछे चले जाए। तो ये हमारा हो गया। और मुझे कुछ डिस्क्रिप्शन चाहिए जिसके लिए मैं इसी को रीयूज़ करने वाला हूँ। तो ये हमारा डिस्क्रिप्शन भी आ गया।
तो ये हमारा फर्स्ट ब्लॉक बन गया। अब मैं चाहता हूँ ऐसा एक और ब्लॉक रहे, एटलीस्ट दो रहने चाहिए, तो मैं इसे ही वापस डुप्लीकेट कर लूँगा। और आप जब भी डुप्लीकेट कर रहे हैं आप देख सकते हैं अगर आप सिर्फ ऑल्ट दबा के करेंगे तो ये फ्री फ्रीली मूव होगा। अगर आप चाहते हैं कि ये सेम लाइन में हो तो उसके लिए आप शिफ्ट दबा दीजिए। शिफ्ट आप जब तक होल्ड करके रखेंगे आपका एकदम सेम लाइन या सेम प्रोपोर्शन में मूव होगा। तो ये मैंने यहाँ पे ये भी तैयार कर लिया। उसके बाद से नेक्स्ट हमारा क्या था, हम चाहते हैं कि हमारे पास कुछ ऐसे ऑप्शन रहें। अभी ये ऑप्शन क्या रहने वाले हैं ये मैंने डिसाइड नहीं किया, बट जहाँ तक मेरा ख्याल है क्योंकि ये ऐप हम बना रहे हैं स्टूडेंट्स के लिए और यहाँ पे हमारी कुछ डिफरेंट टाइप की ऑप्शंस रहने चाहिए, जैसे कि लेसन्स, कोर्स या क्विज़ या फिर इंस्ट्रक्टर से कनेक्ट होने का, तो काफ़ी कुछ ऑप्शंस यहाँ रहने वाले हैं हमारे पास। उसके लिए हमें कुछ आइकॉन्स देने ज़रूरी हैं और हम अगर होम पेज या डैशबोर्ड पे ही आइकन देंगे तो ये काफ़ी इजी हो जाएगा, क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा ऑप्शन है तो हम कुछ बेसिक ऑप्शन चाहेंगे कि डैशबोर्ड पे रहें, बाकी के हम मेन्यू के अंदर रख सकते हैं। बट जो हमारी नैव नेविगेशन बार होगी यहाँ पे हमारे एकदम क्रिटिकल जो भी चीज़ें हैं वो रहने वाली हैं। और बेसिकली यहाँ तीन या चार से ज़्यादा रखना आइडियल नहीं होता है, तो सारे चीज़ें हम यहाँ नहीं रख सकते। तो मैं चाहूँगा कि कुछ जो कोर हमारे फंक्शंस हैं वो उनका हम यहाँ पे आइकन रखें जो बहुत इजी रहे नेविगेशन के लिए। तो उसके लिए मैं चाहूँगा कि मैं यहाँ सर्कुलर हमारा लोगो यूज़ करूँ या जो भी हम आइकॉन बनाएंगे मैं चाहूँगा वो सर्कुलर रहें शेप में, ताकि वो थोड़े अलग दिखें, वो ऐसा ना लगे कि वो इसी टाइल्स का पार्ट है। तो इसके लिए मैं सर्कुलर जो हमारा है वो यूज़ करूँगा। तो इसको आप, और सबसे इम्पॉर्टेंट बात एक और है कि अगर आप राइट क्लिक करके कॉपी करना चाहेंगे तो आप थोड़े कंफ्यूज हो जाएंगे, क्योंकि फिग्मा में मैंने आ, वो चीज़ अब शायद नहीं है या मुझे पता नहीं है। तो सबसे इजी है कीबोर्ड शॉर्टकट्स कंट्रोल सी, और आप यहाँ पे आके कंट्रोल वी दे दें। अब हम इसका साइज़ थोड़ा छोटा करते हैं। ओके, तो ये चीज़ हमारी एक यहाँ पे आइकॉन आ गया। और मैं चाहूँगा यहाँ हमारे पास एक हेडलाइन जैसा कुछ रहे जो बताए कि ये सेक्शन में हमारे आइकॉन्स हैं या क्विक एक्शंस हैं। उसके बाद से मैं कम से कम यहाँ पे चार चाहता हूँ, दो लाइन में चार चार चाहता हूँ। तो मैं इसे फिर से एक बार डुप्लीकेट करूँगा और फिर से, तो मैं इसे एक बार और कर लेता हूँ और फिर एक बार कर देता हूँ। अब हमने ये तो डुप्लीकेट कर लिया, अब हम इस सारे को सेलेक्ट करके एक बार नीचे डुप्लीकेट कर देंगे। तो आप देख सकते हैं ये बहुत ही सिंपल आपका यहाँ हमारे आइकॉन्स आ गए। नेक्स्ट हम देखते हैं कि हम और क्या करने वाले थे। हमने ये कवर कर लिया, हमने ये वाला भी कवर कर लिया, हमने ये चीज़ कवर कर ली है। और हमारे पास एक जो हमारा नेविगेशन बार है, बॉटम नेविगेशन बार हमारा ये बचा हुआ है। उसके अलावा भी आप चाहें तो आप यहाँ पे कुछ भी एडिशन कर सकते हैं। तो आप ऐसा मत सोचिएगा कि जस्ट बिकॉज आपने क्रेजी एट में कुछ चीज़ें की तो आप बहुत ही लिमिटेड हो गए हैं। नहीं, ये हर एक फेज़ में आप चाहें तो अपने साइड से कुछ भी एडिशन कर सकते हैं। तो यहाँ मैं क्या एडिशन करना चाहता हूँ, चलिए हम सबसे पहले तो इसको थोड़ा सा एक्सटेंड कर लेते हैं और जगह बन जाए। उसके बाद से मैं चाहूँगा कि हमारे पास यहाँ एक सेक्शन रहे ब्लॉग का, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम ब्लॉग पे जिसके बारे में आर्टिकल लिखेंगे या कुछ नई टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजीज आएंगी तो हम उनके बारे में कुछ ब्लॉग्स लिखें, या चलिए URDU IT academy पे स्टूडेंट्स ने कुछ ब्लॉग लिखा तो हम चाहेंगे कि वो भी स्टूडेंट्स तक पहुँचे। उसके लिए हम सेम यही चीज़ें यूज़ करेंगे, यही बिल्डिंग ब्लॉक्स हम यहाँ यूज़ करते हैं, बट इसका साइज़ मैं थोड़ा सा अलग कर देता हूँ। और मैं चाहूँगा कि इसका हमारे पास कुछ एक डिस्क्रिप्शन रहे छोटा सा, और तो ये हमने थोड़ा डिस्क्रिप्शन दे दिया उसको। तो इस पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे ये आपको ले जाएगा उस ब्लॉग के बारे में। और मैं चाहूँगा यहाँ पे एटलीस्ट दो रहें, या हमारा एक स्क्रोलेबल एक स्क्रॉलेबल हम चाहते हैं यहाँ पे इंटरफेस टाइप रहे कि हम स्क्रॉल करें तो हम और डिस्कवर कर सकें। जैसे हम यहाँ से स्क्रॉल करना शुरू करें तो हमारा और रिजल्ट्स यहाँ पे शो होते जाएं। तो ये हमारी एक चीज़ हो गई। अभी तक हमने यहाँ बटन कहीं यूज़ नहीं किया है क्योंकि हमें डैशबोर्ड पे अभी बटन यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ रही है। बट अगर आप कोई ऐसा Wireframe डिज़ाइन कर रहे हैं जहाँ बटन की ज़रूरत है तो आप बटन यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद से आई गेस बहुत लंबा हमें डैशबोर्ड अभी बनाने की ज़रूरत नहीं है। तो इसके बाद से मैं यहाँ जो नेविगेशन बार है वो यहाँ पे मैं बना सकता हूँ। उसके लिए मैं क्या करने वाला हूँ, अगेन एक रेक्टेंगल यहाँ मैं बना लेता हूँ और इस रेक्टेंगल में मैंने तीन यहाँ पे आइडियली तीन आइकॉन यहाँ रखने की सोचा है। तो मैं यहाँ पे फर्स्ट आइकन ले आता हूँ, send to front, bring to front, oops, bring to front. इसको एक बार मैं फिर से, तो ये हमारा जो है, और आप देख सकते हैं यहाँ पे जस्ट बिकॉज कि मैंने तीन अलग चीज़ें यूज़ की हैं, जब भी मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ मुझे तीन, तीनों सेलेक्ट करना पड़ रहा है, उसके लिए मेरे को शिफ्ट दबाना पड़ रहा है। आप चाहें तो सारी चीज़ें सेलेक्ट करके राइट क्लिक करके ग्रुप सिलेक्शन कर सकते हैं। इससे होगा क्या, ये सारी चीज़ें एक ग्रुप बन जाएंगी जिसको आप बहुत ईजिली एक बार क्लिक करके सारी चीज़ें सेलेक्ट कर सकते हैं और आप इसे मूव कर सकते हैं। तो हम इसे थोड़ा सा इक्वली डिस्टेंट, हाँ ये हो गया है। और चलिए मैं इसे वापस से हाँ, साइज इसका छोटा करके इसके बराबर कर देता हूँ। अब आप देख सकते हैं कि जो हमारा डैशबोर्ड है, या डैशबोर्ड बोल लीजिए, या पहली जो स्क्रीन रहेगी आपकी, उसका Wireframe हमारे पास तैयार हो गया। अगर सेम चीज़ आप पेपर पे बनाते हैं तो आप उसे पेपर Wireframe या पेन पेपर Wireframe बोलते हैं। जस्ट बिकॉज कि हमने इसे एक डिजिटल सॉफ्टवेयर या एक ऑनलाइन सॉफ्टवेयर में बनाया है, इसलिए हम इसे डिजिटल Wireframe बोलेंगे। और अब आपको क्या करना है, आपको सेम जो भी आप अपना ऐप बनाना चाह रहे हैं उसका जो भी स्क्रीन्स होने वाली हैं आपको डिसाइड करना है कि उसमें क्या एलिमेंट रहेंगे और उनका प्लेसमेंट कहाँ रहने वाला है। और आपको सेम फिग्मा में या अडोबी एक्सडी में same basic building blocks, circle, square, rectangle, lines, ये यूज़ करके आपको एक बेसिक Wireframe बनाना है, एक बेसिक उसका बोल लीजिए ब्लूप्रिंट बनाना है कि कौन सी चीज़ कहाँ रहने वाली है।
तो लेक्चर टेन के लिए हमारा जो टॉपिक था वो हमने कवर कर लिया। लेक्चर इलेवन में अब हम क्या करेंगे, हम एक एक स्टेप आगे लेंगे। हम लेक्चर इलेवन में देखेंगे कि इस Wireframe को हम लो फिडेलिटी में कैसे कन्वर्ट करते हैं, और उसके बाद से हम धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे। लो फिडेलिटी से हम हाई फिडेलिटी की तरफ जाएंगे। उसके बीच में हम प्रोटोटाइप भी देखेंगे कि प्रोटोटाइप हमने बनाया है, हम कुछ यूज़र टेस्टिंग के बारे में भी सोच समझेंगे, और उसके बाद से फाइनली हम हाई फिडेलिटी प्रोटोटाइप बनाएंगे, जो कि सबसे एंड पार्ट है, एंड रिजल्ट है। उसमें हमारा जो ऐप बनेगा वो लुक वाइज और फंक्शन वाइज एकदम वैसा ही होगा जैसा कि वो डेवलप होने के बाद होना चाहिए। तो I guess आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा, और प्लीज़ मैं इंकरेज करूँगा कि आप फिग्मा में थोड़ा सा चीज़ें अपने से ट्राई करना शुरू करें। कुछ भी बहुत ज़्यादा यहाँ टेक्निकल नहीं है फिग्मा में, फिग्मा ने बहुत इजी कर दिया है चीज़ें। आप बस थोड़ा सा प्रैक्टिस करेंगे या थोड़ा सा आप डिस्कवरी करने की कोशिश करेंगे तो आप बहुत कुछ सीख जाएंगे। और आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे आपको उतना ज़्यादा you know फ़ायदा होगा इस चीज़ से, क्योंकि अल्टीमेटली UI UX design में एक रिसर्च पार्ट है और ज़रूरी नहीं है कि आपको हर जगह रिसर्च करना पड़े, बट जो डिज़ाइन पार्ट है वो कहीं ना कहीं आपको दिन डे इन डे आउट आपको डिज़ाइन तो करना पड़ेगा ही। तो जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे अभी से उतना आपके लिए ईजी हो जाएगा। तो चलिए, ये लेक्चर I guess already काफ़ी लंबा हो चुका है और आ, मैं आपसे अभी विदा लेता हूँ और मैं आप आपसे लेक्चर इलेवन में मिलूँगा। Thank you so much.